Hello guys, good morning, welcome to back my YouTube channel. तो आज फिर से एक न्यू अपडेट लेकर आए हैं जो कि झारखंड सरकार के द्वारा, झारखंड सीएम के द्वारा ये बात कही गई है। तो झारखंड में फिर से नौकरियों की बहाली आएगी सीएम। तो यहाँ पे देख सकते हैं, झारखंड में नियुक्ति नहीं रुकेगी, नौकरियों की बहाली की आएगी हेमंत। हेमंत सोरेन ने शहीद शहीद निर्मल महतो की जयंती में जयंती का में शामिल होकर फिर से नौकरियों के बारे में ज़िक्र किया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं, मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री ने कहा कि आदिवासी के बेटा इतनी जल्दी हार नहीं मानने वाली है। राज्य में किसी भी सूरत में नियुक्ति नियुक्ति नहीं रुकेगी और यह कैसे होगा मालूम है। राज्य में नियुक्ति फिर से शुरू होगी और नौकरियों की बहाली आएगी। उन्होंने कहा कि केंद्रीय सरकार और भाजपा झारखंड सरकार को परेशान कर रही है। माने कि नौकरी के लिए केंद्र सरकार और भाजपा को परेशान कर रही है, माने कि नौकरी देने के लिए कह रही है। तो ये सोमवार को जो आपका सोमवार को जो हुआ शहीद निर्मल महतो जयंती, शहीद निर्मल महतो जयंती कार्यक्रम में शामिल हुए, उसी टाइम ये इस बात का ज़िक्र किए थे और उनके श्रद्धालु दिए। उन्होंने केंद्र सरकार की निजीकरण, महँगाई और बेरोजगार पर मामला करते हुए कहा कि केंद्रीय सरकार रेल, बैंक सब बेच रही है। केंद्र सरकार रेल, बैंक सब बेच रही है। तो इस ये ये सोमवार का है, जो सोमवार को जो निर्मल, शहीद निर्मल महतो की जयंती में हेमंत सोरेन शामिल हुए थे, तो उसी में ये बात का ज़िक्र किया है। तो आप लोगों का बहुत ही बड़ा अवसर मिल रहा है कि नौकरियों का, तो झारखंड में नियुक्ति नहीं रुकेगी। इसका मतलब यह हुआ कि अभी नौकरी भरपूर आने वाला है, तो तैयारी करते रहिएगा। तो अभी बचा हुआ है झारखंड पुलिस, वो भी जल्दी आ जाएगा, तो सब सारा का तैयारी आप लोग करते रहिएगा। तो ये वीडियो यहीं पे एंड करते हैं, अगले नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे। वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और साथ में बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल मिलते रहे। तो ये वीडियो यहीं पे एंड करते हैं, अगले नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे। जय हिंद। तो इसको ध्यान में रखते हुए आप लोग कीजिएगा तैयारी।